नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Uttarakhand Pariksha Vani MCQ practice set series, जिसमें हम पूरी परीक्षा वाणी को चैप्टर वाइज एमसीक्यू के रूप में यहाँ पे कवर कर रहे हैं। अभी तक हमने उत्तराखंड की हिस्ट्री, भौतिक संरचना, नदी तंत्र, वन, वन आंदोलन, खनिज संपदा, ग्लेशियर, झील, ताल, इन सब के MCQs को चैप्टर वाइज यहाँ पर कवर किया। जैसा आप जानते हैं, हमारा सातवां चैप्टर हम यहाँ पर कवर कर रहे थे, जिसमें हम उत्तराखंड की कृषि, उत्तराखंड में सिंचाई और उत्तराखंड की मिट्टी से संबंधित प्रश्नों को कवर कर रहे थे। इस चैप्टर की ये हमारी आखिरी वीडियो होगी और इसके बाद आपका चैप्टर नंबर सेवन भी कवर हो जाएगा। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज हम इस चैप्टर में जो आपके बचे हुए इंपॉर्टेंट बत्तीस क्वेश्चंस हैं उनको यहां पर कवर करेंगे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, राज्य में उत्पादित मंडुआ, जिसे कोदा भी कहते हैं, अनाज का निर्यात किस देश को किया जाता है? तो देखिए, उत्तराखंड में होने वाले मंडुआ का कहां पर ज्यादा मांग है, डिमांड इसकी ज्यादा कहां है, यह भेजा जाता है जापान को। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। उत्तराखंड में कितने प्रतिशत क्षेत्र में मंडुए का उत्पादन होता है, यह आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि जो उत्तराखंड की प्रमुख फसलें हैं कम से कम टॉप फाइव आपको पता होनी चाहिए। कई बार हमने कवर किया है, पिछली क्लासेस में भी हमने इनको देखा है कि उत्तराखंड की जो सबसे प्रमुख फसल है वो गेहूं है, उसके बाद आपकी चावल आती है, फिर आपका गन्ना आता है और नंबर चार पर आपका मंडुआ आता है। ठीक है, कितने कितने क्षेत्र पर ये होते हैं, इसको लेकर के एक छोटा सा डाउट है। काफी फ्रेंड्स के कमेंट्स थे कि गेहूं का उत्पादन उत्तराखंड में तैंतीस फीसदी क्षेत्र पर, चावल का उत्पादन इक्कीस दशमलव छह फीसदी पर और गन्ने का उत्पादन छह फीसदी पर। ये आपके पुरानी परीक्षा वाणी जो है उसका डेटा है। जो लेटेस्ट परीक्षा वाणी आई है जनवरी 2024 की, उसके डेटा मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताए थे, यहां पर भी रिवाइज करते हैं। गेहूं आपका लगभग तीस फीसदी क्षेत्र में बोया जाता है। ठीक है, चावल की बात करें तो ये छब्बीस फीसदी है, गन्ना आपका नौ फीसदी है और मंडुआ आपका आठ फीसदी है। ठीक है, और उत्तराखंड में टोटल दालों का कितना प्रतिशत है जो यहाँ पर खेती होती है वो छह फीसदी है। तो ये आपका नया वाला डेटा है, 2020-21 का ये डेटा है जो 2022 में आया और 24 की परीक्षा वाणी में दिया गया है। ठीक है, एक और चीज, ये तो हमने मंडुआ को देखा कि यह किस देश को भेजा जाता है। ऐसे ही एक वनस्पति को लेकर पूछा जाता है कि झूला वनस्पति किस देश को निर्यात करता है भारत या उत्तराखंड से यह किस देश को जाती है, तो झूला वनस्पति आपके फ्रांस को जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, उत्तराखंड में स्थित ऊपरी गंगा नहर का उद्घाटन निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? देखिए ऊपरी गंगा नहर की बात करते हैं। ऊपरी गंगा नहर आपके हरिद्वार से लेकर कानपुर तक जाती है। कई बार पूछा जा सकता है कि कहां से कहां तक जाती है, हरिद्वार से लेकर कानपुर तक जाती है। यह बनी कब थी? तो ऊपरी गंगा नहर का निर्माण 1842 में शुरू हुआ और अठारह सौ चौवन में बनकर यह तैयार हुई। उद्घाटन इसका चौवन में ही हुआ और उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? डलहौजी यहाँ पर उस समय गवर्नर जनरल था। डलहौजी के द्वारा राज्य की सबसे पुरानी जो नहर है ऊपरी गंगा नहर, इसका उद्घाटन किया गया था। ठीक है, अगर पूछेगा निर्माण किसने करवाया या किसके नेतृत्व में इसका निर्माण हुआ था, तो पीबी कॉटले का नाम आपने याद करना है। पीबी कॉटले ही यहां पर मेन इंजीनियर था जिसने इस नहर को बनाया था। ठीक है, पीबी कॉटले को आधुनिक भागीरथ के नाम से जाना जाता है, इसको भी पूछा जा सकता है। इस नहर को मंजूरी कब दी गई कॉटले के द्वारा? यह मंजूरी इसे 1836 में दी गई थी। 42 से निर्माण शुरू हुआ और चौवन में जाकर पूरी हो गई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य के संदर्भ में राज्य में सर्वाधिक क्षेत्रफल में बोई जाने वाली फसलों का घटता हुआ क्रम आपने बताना है। अब आपको अच्छे से याद हो गया होगा, 30%, मंडुआ 8%, चावल 26 और गन्ना आपका 9%। घटते हुए क्रम में बताना है, यानी सबसे पहले आपका गेहूं आ जाएगा, उसके बाद आपका चावल आ जाएगा, फिर आपका गन्ना और फिर आपका मंडुआ। ए सी डी बी इसका सही आंसर होगा, ए सी डी बी। तो इसे करेक्ट करना, यहां पर ये डी होगा और ये बी होगा। ऑप्शन ए इसका सही आंसर यहां पर बनेगा। ठीक है, ऊपर मैंने आपको क्रम बताया, उनको भी साथ में लिखते हुए जरूर चले। नेक्स्ट है, फसल कटाई में टिहरी रियासत के अंतर्गत जमींदार के हिस्से को क्या कहते थे? तो फसल कटाई में टिहरी रियासत के अंतर्गत जो जमींदार का हिस्सा होता था उसे तिहाड़ कर इसे कहा जाता था। तो टिहरी में फसल कटाई के समय जमींदार के द्वारा कौन सा कर लिया जाता था या जमींदार को कौन सा कर दिया जाता था, आप कहेंगे तिहाड़ कर। उत्तराखंड राज्य का नानक सागर बांध निम्नलिखित किस नदी पर स्थित है? तो नानक सागर बांध है जो आपका, यह उधम सिंह नगर और नैनीताल की सीमा पर स्थित है, नंदौर नदी पर बना हुआ है। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर यहां पर होगा। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य का निम्न में से कौन सा स्थान है जिसे फलों उद्यान का स्वर्ग नाम से जाना जाता है? तो फलों उद्यान का स्वर्ग ये कहा जाता है चौबटिया को। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। देखिए दो क्वेश्चंस को याद करना, एक आपका फलों उद्यान का स्वर्ग, तब आप कहेंगे चौबटिया, और एक कहेगा पर्वतीय फल बाजार के रूप में कौन प्रसिद्ध है, तब आपने कहना है नैनीताल का भवाली। ठीक है, जो भवाली है ये पर्वतीय फल बाजार के रूप में जाना जाता है और फलों उद्यान के स्वर्ग के रूप में चौबटिया जो अल्मोड़ा में है उसे जाना जाता है।
चौबटिया में चौबटिया उद्यान की स्थापना कब करी गई थी? अठारह में करी गई थी डब्ल्यू क्रो के द्वारा। क्वेश्चन बहुत बार आया है। 1932 में चौबटिया में हिल फ्रूट रिसर्च स्टेशन की स्थापना करी गई, जिसे हिंदी में पर्वतीय फल शोध केंद्र कहा जाता है। सीधा क्वेश्चन बनता है, पर्वतीय फल शोध केंद्र कहाँ है? चौबटिया। कब बना? 1932 में बना था। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य में गौवंश संरक्षण अधिनियम कब बना था? तो राज्य के अंदर गौवंश संरक्षण अधिनियम ये बना था आपका 2007 में। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। 2011 में उत्तराखंड राज्य के अंदर गौ संरक्षण नियमावली को जारी किया गया। तो आपसे कहेगा अधिनियम कब बना, गौ संरक्षण से संबंधित या गौवंश संरक्षण से संबंधित, तब आप 2007 कहेंगे। और गौ संरक्षण से संबंधित नियमावली कब जारी करी गई, तब आप 2011 को याद करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित किस झील से छोटी छोटी नहरें निकालकर नैनीताल जिले के कुछ क्षेत्रों की सिंचाई करी जाती है? तो इनमें से कौन सी झील है, कौन सा ताल है जिसमें से कई सारी छोटी छोटी नहरें निकाली गई हैं सिंचाई के लिए? यह है आपका कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल भीमताल। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। यह कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल है और इसमें से कई सारी छोटी छोटी नहरों को इसमें से निकाला गया है। ठीक है, राज्य में सर्वाधिक नहर कहाँ है? देहरादून में। और इसीलिए देहरादून को किस उपनाम से जाना जाता है? उत्तराखंड का वेनिस कहा जाता है देहरादून को। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य की सबसे पुरानी नहर ऊपरी गंगा नहर का निर्माण कब हुआ था? तो अभी हमने इसके बारे में ऊपर डिटेल में बात करी, क्वेश्चन के साथ साथ फैक्ट को हम कवर करते हुए चलते हैं जिससे आपका रिवीजन भी साथ साथ में होता रहे। अब आपको अच्छे से पता है ऊपरी गंगा नहर कब बनी, किसने बनाई, कब मंजूरी मिली, कब उद्घाटन इसका किया गया। 1842 से लेकर चौवन के बीच में यह नहर बनी थी। उत्तराखंड राज्य के तीन सर्वाधिक प्रमुख गेहूं उत्पादन करने वाले जिले घटते क्रम में आपने बताने हैं। तो राज्य में किस जनपद में सबसे ज्यादा गेहूं होता है? यह होता है उधम सिंह नगर में। उधम सिंह नगर के बाद हरिद्वार का स्थान आता है और फिर आपका नैनीताल में। तो उत्तराखंड के टॉप तीन गेहूं उत्पादन राज्य जिले कौन-कौन से हैं? सबसे पहला उधम सिंह नगर है, फिर नंबर दो पर हरिद्वार है और नंबर तीन पर नैनीताल है। आपसे ऐसे ही चावल के बारे में पूछा जाता है, आलू के बारे में पूछा जाता है, मक्का के बारे में, गन्ना के बारे में एक क्वेश्चन बन जाते हैं मंडवा को लेकर के। तो जो सबसे लेटेस्ट डाटा है 2021-22 का डेटा जो कृषि विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध है, जुलाई 2023 में इसे जारी किया गया था।
इसके अनुसार अगर आप देखेंगे सबसे ज्यादा चावल उत्पादक वाले राज्य जनपद कौन-कौन से हैं? चावल उत्पादन सबसे ज्यादा उधम सिंह नगर में हुआ था, उसके बाद आपका स्थान आता है नैनीताल का और नैनीताल के बाद हरिद्वार का आता है। ये गेहूं उत्पादन वाले हैं, ये चावल उत्पादन वाले राज्य हैं। मक्का उत्पादन की बात करें, मक्का उत्पादन सबसे ज्यादा देहरादून में होता है, उसके बाद नैनीताल में और फिर आपका पौड़ी के अंदर होता है। मंडुवा की बात करें, अभी हमने देखा जापान को भेजा जाता है, सबसे ज्यादा अल्मोड़ा में, फिर पौड़ी में और फिर चमोली में। ये टॉप तीन तीन जिलों को हम यहाँ पर देख रहे हैं। इसके अलावा अगर हम जौ की बात करें, जौ को लेकर भी क्वेश्चन बनता है। जौ सबसे ज्यादा पौड़ी में होता है, उसके बाद पिथौरागढ़ और फिर आपका अल्मोड़ा। गन्ना की बात करें, उधम सिंह नगर में सबसे ज्यादा है, फिर हरिद्वार और फिर देहरादून। उत्तराखंड में कुल खाद्यान्न का उत्पादन सबसे ज्यादा किस जनपद में होता है? अगर हम टोटल खाद्यान्न की बात करें, सबसे ज्यादा उधम सिंह नगर, फिर हरिद्वार और फिर नैनीताल। और कुल आलू उत्पादन की बात करें, आलू उत्पादन किस जनपद में ज्यादा होता है? सबसे ज्यादा नैनीताल, फिर उत्तरकाशी और फिर चमोली। इसको आपने याद करना, साथ साथ में इनको नोट करते हुए चलना। और जो ये पीडीएफ है 2021-22 का जो डेटा है, ये मैं टेलीग्राम चैनल पर भी डाल दूंगा, आप वहां से भी इनको बना सकते हैं शॉर्ट नोट्स। जैसे मैंने हर जो महत्वपूर्ण फसल है उसके तीन-तीन टॉप जिले आपको यहां पर बताए। नेक्स्ट है, उत्तराखंड की ऊपरी गंगा नहर के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? चलिए देखते हैं कौन सा वाला गलत है। पहला, यह हरिद्वार के समीप गंगा नदी के दाहिने तरफ से निकाली गई है। कई बार एग्जामिनर कथन वाले क्वेश्चन में दाएं बाएं वाले शब्दों को अदल बदल कर भी कंफ्यूज करने का प्रयास करता है, तो आपको ये पता होना चाहिए किस तरफ से निकाली गई है, दाहिने तरफ से, यानी ये पॉइंट आपका सही है। इसकी लंबाई हरिद्वार से कानपुर तक है, तो कहां से कहां तक जाती है? हरिद्वार से लेकर कानपुर तक जाती है। यह भारत की सबसे लंबी नहर प्रणाली है, यह आपका गलत हो जाएगा। भारत की सबसे लंबी जो नहर प्रणाली है वह आपकी इंदिरा गांधी नहर प्रणाली है। जो इंदिरा गांधी नहर है हरिके बैराज से आती है, सतलज ब्यास नदी से जल प्राप्त करती है, वो भारत की सबसे बड़ी नहर है, न कि ऊपरी गंगा नहर। तो ये आपका गलत हो जाएगा। 1836 में पीबी कॉटले ने इस नहर को स्वीकृत किया था, ये सही हो जाएगा। ठीक है, निर्माण कब से शुरू हुआ? 42 से, और बनकर कब तैयार हुई? चौवन के अंदर। नेक्स्ट है, अधोलिखित का सुमेलित करते हुए कूट द्वारा सही उत्तर का चयन करें। एक तरफ कुछ इंपॉर्टेंट योजना या अधिसूचना यहां पर दी गई है, दूसरी तरफ उनके वर्ष दिए गए हैं। देखिए, नई कृषि नीति की अधिसूचना उत्तराखंड में जो पहली कृषि नीति आई थी वो आई थी 2011 के अंदर, यानी पहले का आंसर क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा। नई जो कृषि नीति है यहां पर प्रथम होगा, प्रथम कृषि नीति 2011 में आई, नई जो कृषि नीति है वो 2018 में आई थी। ठीक है, दूसरा, उत्तराखंड सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी ये कब बनी? सीड को लेकर के जो ये एजेंसी बनी है यह आपके 14 मार्च 2001 को बनी थी, यानी बी का आंसर हो जाएगा तीन, चार के बाद आपका तीन आ जाएगा। ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन एजेंसी की बात करें, यह 8 जून 2006 को बना, यानी इसके बाद एक आएगा। और कृषि उत्पादन विपणन बोर्ड ये बना था दिसंबर 2000 में, यानी दो आ जाएगा। तो चार तीन एक दो इसका सही आंसर है, चार तीन एक दो। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नहर 1928 में काली नदी पर बनाई गई थी? तो काली नदी को ही शारदा नदी के नाम से भी जाना जाता है। इस पर बनी हुई नहर का नाम क्या हो जाएगा? शारदा नहर हो जाएगा। इस नहर का निर्माण 1920 में शुरू होता है और इसका निर्माण पूरा 1928 में होता है। ठीक है, तो आपसे कहेगा कब से कब तक हुआ, तो 20 से 28। कब हुआ तब सीधा 1928 पर टिक करेंगे। ठीक है, उत्तराखंड राज्य में उत्पादित सेब को अन्य राज्यों में हिमाचली सेब के नाम से बेचा जाता है, जबकि दिल्ली में इसे किस नाम से बेचा जाता है? दिल्ली में इसे न्यूजीलैंड ब्रांड नेम से बेचा जाता है। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। जेरेनियम उत्तराखंड में उत्पादित एक सुगंध युक्त पौधा है। यह निम्न में से किस मूल देश का पौधा है? देखिए जेरेनियम जिसमें से जो अंतिम उत्पाद बनता है, एक पेपर में क्वेश्चन बना था कि जेरेनियम पौधे का अंतिम उत्पाद क्या है, तो सुगंधित तेल इससे बनता है। ठीक है, इसकी पत्तियों से निकाला जाता है सुगंधित तेल। यह जो जेरेनियम पौधा है यह मूल रूप से अफ्रीकी मूल का पौधा है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर यहां पे होगा। निम्न में से कौन सी नहर जिसका निर्माण कराने का श्रेय पृथ्वीपति शाह की माता रानी कर्णावती को जाता है? रानी कर्णावती किसकी पत्नी थी? कई बार हमने कवर किया है, महीपति शाह की। और किनकी माता थी? तब आप कहते हैं पृथ्वीपति शाह की। इन्हीं को नाक काटी रानी के नाम से जाना जाता है। इन्होंने देहरादून में राजपुर नहर का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन उल्टा भी बन सकता है कि राजपुर नहर जो देहरादून में है किसने बनाई, तब आप कहेंगे रानी कर्णावती के द्वारा इसे बनाया गया था। ठीक है, अगर क्वेश्चन आ जाए राजपुर नहर का पुनरुद्धार कब और किसने किया, तो 1840 में जो पीबी कॉटले है उसने किया था। ऊपरी गंगा नहर का आधुनिकीकरण कब किया गया? तो ऊपरी गंगा नहर जो अठारह सौ चौवन में बन गई थी, इसका आधुनिकीकरण उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से देहरादून का सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है? तो देहरादून का सुल्तान महावीर त्यागी को कहते हैं। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। पर्वतीय क्षेत्रों में गांव के मध्य की भूमि को क्या कहा जाता है? देखिए पर्वतीय क्षेत्रों में जो भूमि गांव के बीच में होती है, गांव के मध्य में होती है, उसे कहा जाता है बिचलिया भूमि। ऑप्शन डी सही आंसर होगा।
जो भूमि जंगलों से लगी हुई होती है उस भूमि को पुण्य भूमि कहा जाता है और जो भूमि घर के नजदीक होती है उसे घर्य भूमि कहा जाता है। इसको आपने याद करना है, ठीक है। उत्तराखंड राज्य में गुणात्मक बीजों की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए उत्तराखंड स्टेट सीड सर्टिफिकेशन अभिकरण की स्थापना कब करी गई? तो अभी हमने ऊपर देखा था, जो ऐसे वाले आपके संस्थान हैं जो राज्य गठन के बाद बने और महत्वपूर्ण संस्थान हैं, इनके कई बार वर्ष डायरेक्ट पूछता है, कई बार मिलान करने को देता है, घुमा फिरा कर पूछता रहता है। जो उत्तराखंड स्टेट सीड सर्टिफिकेशन अभिकरण है इसका गठन 2001 में हुआ था। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन एजेंसी की बात करें वो आपकी 2006 में बनी थी। कृषि विपणन बोर्ड वो आपका 2000 में बना था। इसके अलावा किसान रत्न सम्मान कब से शुरू किया गया उत्तराखंड में? 2010 से। उत्तराखंड किसान आयोग कब बना? 2016 में। उत्तराखंड जैविक उत्पाद परिषद कब बनी? 2003 में। ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष। नेक्स्ट है, लस्तर नहर 1970 में बनी थी, यह राज्य में किस जिले से संबंधित है? तो लस्तर नहर है जो आपकी यह रुद्रप्रयाग में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ उनहत्तर में बनी हनुमंथा राव समिति का संबंध, इसे था करना, ठीक है, हनुमंथा हनुमंथा राव समिति का संबंध निम्न में से किस नहर या बांध से है? तो 1969 में एक समिति बनाई गई थी हनुमंथा राव समिति, और यह संबंधित थी आपकी टिहरी बांध से। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। उन्नीस सौ उनहत्तर में इस समिति का गठन किया गया और आप जानते हैं 1972 में योजना आयोग ने टिहरी बांध के निर्माण को मंजूरी दी थी। क्वेश्चन आता है टिहरी बांध के निर्माण को योजना आयोग ने मंजूरी कब दी? 1972 में। और टिहरी बांध का निर्माण कार्य कब से शुरू हुआ? 1978 से, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट वर्ष है, ये वाला पूछा गया है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड किसान आयोग का गठन कब किया गया था? अभी हमने ऊपर देखा जब महत्वपूर्ण वर्षों को देखा, उत्तराखंड किसान आयोग दिसंबर 2016 में बनाया गया था। उत्तराखंड राज्य में चाय की खेती के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? चलिए देखते हैं। बिशप हेबर ने सर्वप्रथम चाय उत्पादन की संभावनाओं के संदर्भ में सन 1824 में कुमाऊं यात्रा में वर्णन किया। यह आपका बिल्कुल सही है। जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी कहा था, कुछ जगहों पर दिया है कि बिशप हेबर ने सबसे पहले यहां चाय उत्पादन शुरू किया 1824 में, लेकिन छोटे स्तर पर। और कुछ जगहों पर ऐसा दिया है कि इसने केवल यहाँ की संभावनाओं को जताया कि इस क्षेत्र में चाय की खेती अच्छी हो सकती है। सन 1834 में डलहौजी ने एक कमेटी का गठन किया, ये गलत हो जाएगा। 1834 चल रहा है, डलहौजी यहां पर नहीं होगा। कमेटी का गठन किसके द्वारा किया गया था? कमेटी का गठन आपका विलियम बेंटिक के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन बी इसमें गलत है।
1841 में मेजर कार्वेट द्वारा हवाला बाग में चाय बगीचा लगवाया गया, सही है। गढ़वाल में चाय उत्पादन का पहला प्रयास लोहावा जो चमोली में है वहां पर किया गया, ये वाला बिंदु भी सही है। इंपॉर्टेंट हो जाएगा, गढ़वाल के अंदर पहली बार चाय उत्पादन का प्रयास कब हुआ, तब आप कहेंगे चमोली के अंदर हुआ था, लोहावा में। हालांकि यह प्रयास असफल रहा था, ठीक है। जो पहली चाय फैक्ट्री लगी थी गढ़वाल के अंदर वो पौड़ी के गड़ोली में लगी थी 1843 में, डी एच चौफिन का नाम दिया गया है, उसके द्वारा लगाई गई थी। डॉक्टर फॉकनर ने सन 1835 में उत्तराखंड के लक्ष्मेश्वर में चाय उत्पादन प्रारंभ किया। इन्होंने निम्नलिखित में से कहां से आयातित चाय के बीज का प्रयोग किया? देखिए, छोटे स्तर पर बिशप हेबर ने किया, बड़े स्तर पर डॉक्टर रायले ने किया। डॉक्टर रायले भी 1827 में यहां पर आता है और उसके बाद उसी की सिफारिशों पर ट्रेल को वो सिफारिशें देता है और फिर ट्रेल बेंटिक से कहता है और कमेटी का गठन होता है। डॉक्टर रायले के द्वारा बड़े स्तर पर चाय की खेती, चाय का उत्पादन यहाँ शुरू होता है। उसी के साथ फॉकनर के द्वारा भी लक्ष्मेश्वर में चाय उत्पादन शुरू किया जाता है। और एक क्वेश्चन पेपर में आया था कि अंग्रेजों के द्वारा चाय के लिए जो बीज थे किस देश से मंगाए गए थे, वो चाइना से मंगाए गए थे। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। राज्य के किस जिले में मिल्क पाउडर प्लांट स्थित है? तो मिल्क पाउडर प्लांट यह आपके उधम सिंह नगर में स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। जो उत्तराखंड का पहला दुग्ध संघ था वो कहां बना था? हल्द्वानी में। कब बना था? 1949 में। इसी प्रकार डेयरी शोध विकास केंद्र कहाँ है? तो अब आप कहेंगे ये नैनीताल के अंदर है और मिल्क पाउडर प्लांट आपके उधम सिंह नगर में पड़ता है। उत्तराखंड राज्य में मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना प्रारंभ की गई। तो उत्तराखंड में मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना ये शुरू करी गई थी 5 दिसंबर 2018 को। इंपॉर्टेंट योजना है मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना। 5 दिसंबर को शुरू किया गया। 5 दिसंबर को हर साल विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। निम्न में से किस व्यक्ति को 1848 में चाय की खेती सीखने के लिए चाइना भेजा गया था? 1850 में तो एसआई वांग खुद चाइना से यहां पर आया था चाय की खेती सिखाने के लिए, जो चीनी चाय विशेषज्ञ था। लेकिन 1848 में यहां से भी एक अंग्रेज को भेजा गया था चाइना कि चाय की खेती सीख कर आओ। इसका नाम था मिस्टर फॉर्च्यून। ऑप्शन बी सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के पौड़ी में चाय का उत्पादन 1842 में मिस्टर ब्लैकवर्थ के द्वारा शुरू किया गया। यह उत्पादित मोटे पत्ते वाली चाय को क्या नाम दिया गया? देखिए, पौड़ी में कहा गया है कि चाय की पहली फैक्ट्री 1843 में लगाई गई, गड़ौली में डी ए चौफी ने लगाई। और चाय का उत्पादन की बात यह 1842 में कर रहा है, यानी उत्पादन शुरू हुआ और फिर अगले साल जाकर फैक्ट्री यहां पर लगी। उत्पादन में मिस्टर ब्लैकवर्थ का नाम याद कर लीजिए, इसके द्वारा मोटे पत्ते वाली चाय का उत्पादन किया गया और इसको नाम दिया गया पोचोंग। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा।
स्थानीय भूमि बंटवारे के संदर्भ में उत्तराखंड राज्य में पचार सिमार कैसी भूमि होती है? पाचर सिमार भूमि या सीमंद जिसको कहते हैं, जिसमें पानी हमेशा बना रहता है, नमी हमेशा उसमें रहती है, इस प्रकार की भूमि अर्ध सिंचित भूमि होती है। अर्ध करना इसे, ठीक है, अर्ध सिंचित भूमि। चौबटिया रानीखेत में पर्वतीय फल शोध केंद्र की स्थापना निम्न में से कब करी गई? तो पर्वतीय फल शोध केंद्र अभी हमने ऊपर देखा था 1932 में इसे बनाया गया था। कहां पर? अल्मोड़ा के चौबटिया में बनाया गया था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन उत्तराखंड की एक प्रमुख नकदी फसल है? देखिए नकदी फसल क्या होती है, कई बार हमने इसको कवर किया है, टॉप जीके वाली जो हमारी सीरीज है उसमें भी देखा है और ज्योग्राफी की जो हमारी डिटेल सीरीज थी उसमें भी देखा। नकदी फसल के अंतर्गत उन फसलों को रखा जाता है जिनकी खेती कोई भी किसान बेचने हेतु करता है, स्वयं के लिए नहीं करता है उसका इस्तेमाल। जैसे चावल है, गेहूं है, वो खुद भी इस्तेमाल करेगा, उसके बाद वो बाजार में बेचेगा। लेकिन कुछ खेती ऐसी होती है जो वो केवल बेचने के उद्देश्य से करता है, जैसे गन्ना हो गया, आपका तंबाकू हो गया, ये सारी नकदी फसल में आती हैं। तो उत्तराखंड की जो प्रमुख नकदी फसल है वो गन्ना है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। न सिर्फ उत्तराखंड की बल्कि पूरे देश में भी जो सबसे प्रमुख नकदी फसल मानी जाती है वो गन्ना को ही माना जाता है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। बाकी गेहूं, चावल, दाल पहले किसान अपने लिए रखता है और जो अतिरिक्त हुआ फिर उसको मार्केट में बेचता है। तो नकदी फसल को लेकर के इस पॉइंट को याद करना कि जो केवल बेचने के उद्देश्य से उगाई जाती है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने उत्तराखंड की मिट्टी, सिंचाई और यहाँ की कृषि को लेकर के सवालों को कवर किया। सिंचाई वाला जो हमारा चैप्टर था, चैप्टर नंबर सेवन, अब ये आपका कवर हो चुका है। इसमें हमने टोटल 132 MCQs को कवर किया। इसमें हमने उत्तराखंड की सिंचाई व्यवस्था को देखा, मिट्टियों के प्रकार को देखा, यहाँ की कृषि को देखा, बहुत सारे प्रश्नों को अतिरिक्त तथ्यों के साथ, लेटेस्ट डेटा के साथ उनको कवर किया। जो अगला हमारा चैप्टर होगा वो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर होगा, जहां से हर एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं। जनगणना और नगरीकरण का MCQs हम अगले दो से तीन क्लासेस में कवर करेंगे। यानी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें आपका जनगणना वाला टॉपिक, जनसंख्या के MCQs आपको देखने को मिलेंगे। ऐसे ही हम इस पूरी सीरीज में पूरी परीक्षा वाणी को चैप्टर वाइज एमसीक्यू के तौर पर कवर कर जाएंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.